अस्सलामुअलैकुम, welcome to Amna's Reaction. कैसे हैं आप सभी? तो जनाब स्टार्ट करते हैं अपना रिएक्शन रिव्यू कंटेंट। Fatima का व्लॉग देखा है तो Fatima के व्लॉग से स्टार्ट करूंगी। डीडी ने माफ़ी मांग ली है, उस पर भी बात करेंगे और इस तरह से अपना एक व्लॉग जो है कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, बाबर का भी व्लॉग देखा है तो एक मिला-जुला एक ओवरऑल रिएक्शन जो है वो आपके सामने यहाँ पर मैं प्लेस करती हूँ। सबसे पहली बात मैं डीडी आपके व्लॉग से स्टार्ट करती हूँ। आपने अपना व्लॉग बहुत जोश के साथ स्टार्ट किया। अच्छा, आपने जब ये शादी की थी तो आपने यहाँ पर लोगों को यकीन दहानी करवाई थी कि इस दूसरी शादी की वजह से जो आपकी पहली फैमिली है वो बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगी और आप भरपूर तरीके से दोनों के दरमियान अदल करेंगे और ये जो है आपकी एक बात थी। अच्छा, एक और बात मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि जो आपके ऊपर सबसे पहला हक है ना, अगर वो किसी बच्चे का है तो वो आपकी अपनी औलाद का हक है। आपकी अपनी औलाद के बारे में आपसे पहले सवाल होगा, उसके बाद फिर बाकी मामलात आते हैं। मैं ये नहीं कहती कि किसी बच्चे की आप खुशियों में शामिल ना हो या आप उस बच्चे को एक होता है ना एल्डरली जो जो प्यार होता है जो बड़े बच्चों से करते हैं वो ना करें और उनको वैल्यू ना दें। लेकिन सीरियसली आज आपका व्लॉग देखकर इतनी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट हुई है मुझे, इतनी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट हुई है कि बहुत अफसोस हुआ है। उसका रीज़न है आपने अपनी जो एक यहाँ पर आकर आपकी जो एक साली साहिबा थी वो भी बड़ी परेशान थी और उन्होंने ब्लॉक भी मार दिया था अपनी बहन को, कहती थी साफ सी बात है। लेकिन सब कुछ जो है वो कंटेंट था। मतलब जब तक आप लोग वहाँ रहे कराची में, ये अपना यहाँ पर रोज़ाना एक वीडियो चलाती नहीं, it's okay, इनका चैनल इनकी मर्ज़ी, लेकिन ये एक फैमिली वैल्यूज़ को रिप्रेजेंट कर रही थी। तो देखकर बड़ा दिल दुखा मेरा ना कि किस तरह है ये दुनिया। मतलब अगर आप अपने फर्स्ट वाइफ और बच्चों के पास गए हैं और वहाँ छोटे बच्चे हैं आपके, कोई बहुत बड़े समझदार बच्चे भी नहीं हैं जो मैच्योर हो, जो माँ की प्रॉब्लम्स को समझ सकें, वो नादान मासूम बच्चे हैं। तो आप उनको भी वहाँ पर फुली इग्नोर करते रहे, थोड़ी बहुत चीज़ खिला दी, थोड़ा बहुत घुमा दिया, ये नहीं होती केयर। मतलब जिस तरह से आप उनके साथ पहले रहा करते थे वो उस टाइम को, उस मोमेंट को बिल्कुल मिस करते होंगे। तो अगरचे आप फर्स्ट फैमिली के पास आए थे तो आपको जो सेकंड फैमिली है उसको प्योरली जो है ना इग्नोर मोड पे लगा के फुल टाइम यहाँ पर अपनी फर्स्ट फैमिली को देना चाहिए था। पहली बात तो ये, और मैं ये इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आप वीडियोस हमारे लिए पब्लिक कर रहे हैं ना, और हम जो हैं हमारा रिएक्शन रिव्यू चैनल है, तो जिस तरह हम आपके वीडियोस को देख रहे हैं उस पर अपनी लिमिट्स और बाउंड्रीज में रहते हुए अपना एक पॉइंट यहाँ पर प्लेस करें, ठीक है।
फिर क्या है जनाब, आपने इतना स्पेशल फ़ील करवाया अ, जो आपकी सेकंड मिसेज़ हैं उनकी बच्ची को, क्योंकि ये उनकी खुशी थी। लेकिन अदर साइड पर अगर मैं फ़ातिमा का व्लॉग देखती हूँ तो फ़ातिमा अपने व्लॉग में इस टाइम बहुत परेशान है, क्योंकि सबको पता है जो सुमैरा है वो किस कंडीशन में है, फ़ातिमा जो है वो अकेले डॉक्टर के पास गई। बहुत सारी चीज़ें यहाँ डिस्कस करने की नहीं होती हैं, लेकिन कम इल्मी जो है ना उसकी बिना पर जो हमारी ख़वातीन व्लॉगर्स हैं वो बहुत सी बातें कर जाती हैं जो कि नहीं करना चाहिए। और मैं यही कहूँगी फ़ातिमा से कि जो बहुत सारे मेडिकल इश्यूज़ हैं ना उन्हें यहाँ पर शेयर मत कीजिए, क्योंकि लोग जो हैं वो नहीं समझते और फिर जो है वो अननेसेसरीली आप ट्रोल होते हैं। तो ख़ैर यहाँ पर फ़ातिमा ने एक बात बहुत पते की कि उनको अ, ये अ, कहा जा रहा है या उनको ये उनकी ट्रोलिंग हो रही है कि फ़ातिमा आप अकेले क्यों गईं, आप सुमैरा को ले जाती। तो एक बहुत पते की बात की कि अगर सुमैरा को ले जाती तो जो बच्चे हैं उनको किस पर छोड़ के जाती। एक तो जो सुमैरा का बेटा है वो ऑलरेडी अभी उसको चोट लगी है, एक्सीडेंट हुआ है, और बाकी अ, जो अ, फ़ातिमा की बेटी है दुआ, वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है, बहुत रोती है, हमने भी देखा है। साथ ही साथ फ़ादिया है और सुमैरा का एक सबसे छोटा जो बेटा है मीर, तो ये चार बच्चे वो कैसे छोड़ के चली जाती आ, आ, चाचू पर, और चाचू किस तरह से टैकल करते, ये आ, किसका फ़ातिमा का कहना है। तो वाक़ियतन इसमें पॉइंट है। फिर सुमैरा की खुद की भी कंडीशन जो है वो इस काबिल नहीं है कि वो अ, इतना बैठें, इतना स्ट्रेस लें, और हॉस्पिटल जाना कोई आसान नहीं है। और जो भी अ, इनके मामलात थे, तो यहाँ फ़ातिमा बिल्कुल राइट है कि अगर डीडी यहाँ पर होता और ये कि वो फ़ातिमा से बात नहीं भी है या फ़ातिमा उनके साथ नहीं भी जाना चाहती तो एटलीस्ट घर पर बच्चों को संभाल लेता, तो फिर ये होता कि वो सुमैरा को किसी न किसी तरह साथ अपने ले जाती। तो यहाँ डीडी कितनी बड़ी गफलत का मुज़ाहिरा किया है आपने, और आपके अपने बच्चे आपकी वजह से डिस्टर्ब हैं, जो आपकी वजह से अल्लाह के हुक्म से इस दुनिया में आए हैं, उन्हें यहाँ पर आप रोता बिलखता छोड़ के अगर किसी और के बच्चे की बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए अ, दौड़ के गए हैं, तो ये वाला जो आपका एटीट्यूड है ये बहुत ही अजीब है। हर एक के लिए उसका बच्चा जो है वो इम्पोर्टेंट है। अगर आपकी जो सेकंड मिसेज़ हैं उन्हें इस बात का ख़याल होता तो वो यहाँ पर थोड़ा स्टे करती। She said, वो कहती कि आप ऐसा करो, आप जाओ अपनी फर्स्ट वाइफ को देखो उनको क्या प्रॉब्लम है, वो अगर डॉक्टर के पास जाना चाहती हैं, आपसे नहीं भी बातचीत है तो इट्स ओके, वो चली जाएंगी, आप बच्चों को संभाल लीजिएगा, जो भी उनके प्रॉब्लम्स हैं उसके बाद भी उन्हें थोड़े रेस्ट की ज़रूरत होगी, तो इस वक्त आपका वहाँ होना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो आपके साथ नहीं जा रही तो एटलीस्ट बच्चों को तो आप संभाल ही सकते हैं ना, दो दिन, तीन दिन, चार दिन। तो ये जो बेहिसी है ये खुल के आप लोगों के एटीट्यूड से सामने आई है और मुझे बहुत ज़्यादा अफ़सोस हुआ है। बच्ची के लिए बर्थडे जो है अल्लाह पाक उसको खुश रखे, खुशियाँ दे, उसके नसीब बुलंद करे, बच्चों से किसे आर होगा। लेकिन जो आपकी हरकतें हैं वो बड़ी यहाँ पर इन क्वेश्चन है और देखकर बहुत दिल दुखा है। फिर यहाँ पर इन्होंने कहा कि सितारा ने इनको गिफ्ट किया था, जब ये सितारा के घर गए थे तो भाई साहब आपने छुपाया ही क्यों था, उसी टाइम बता देते। और आपने कहा आपका मतलब सितारा को हर्ट करना नहीं था या सितारा को डिसरिस्पेक्ट करना नहीं था, तो होना भी नहीं चाहिए। आपके जिसके साथ भी दुनिया में मसाइल हैं, कोई भी यूट्यूबर है, वो आपके और उस यूट्यूबर के हैं, उसमें सितारा का कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। इस चीज़ को आप लोग मेक श्योर कीजिए और ज़रा-ज़रा सी बात पर आप सितारा को अगर कोट करें और सितारा को प्रेशराइज़ करें तो फिर आपके अपने होने का क्या फ़ायदा। मुझे याद है आपने सितारा का साथ दिया है, आप सितारा के हार्ड टाइम में उसके साथ रहे हैं, मुझे इसका भी एहसास है, लेकिन कुछ तो चीज़ें हुई होंगी ना जिनकी वजह से सितारा हर्ट है। मे बी आपकी ये जो सेकंड शादी है इसको लेकर वो हर्ट हो, मे बी वो फातिमा को सपोर्ट करने के लिए आपसे उन्होंने एक यहाँ पर ये वाला एटीट्यूड जो है वो इख्तियार किया हो, है ना? ये सारी बातें भी हो सकती हैं। दूसरी साइड पर फातिमा मैं एक बात और आपसे कहूँगी, अगर सितारा आपके लिए इतना सेक्रीफाइस करती हैं ना कि वो डीडी से अपनी बिगाड़ लेती हैं या डीडी को कहती हैं नहीं वो फातिमा के साथ हैं और तुमने सही नहीं किया, तो फातिमा आप ये देखें कल नैनू ने क्या हरकत की है, मतलब किस तरह से उन्होंने अपने किटन्स का नाम रखा है। तो फिर यहाँ पर जब अपने ज़ाती ताल्लुकात की बात आती है तो आप देखें आपको भी फिर यहाँ पर इस चीज़ का मान रखना चाहिए। मैं आपको ये नहीं कह रही कि आप अपनी ननद से कट ऑफ कर लें, बिल्कुल भी नहीं, और मैं होती कौन हूँ, लेकिन हाँ कुछ चीज़ें फिर एक्सपेक्टेशन में चली जाती हैं, है ना। अब यहाँ पर अगर हम बाबर को देखें तो बाबर ने एक चीज़ यहाँ पर बिल्कुल सही कही है और वो ये कहा है कि जो भी मामलात हैं वो उनके और यूट्यूबर्स के हैं, इससे सितारा का कोई लेना देना नहीं है, इसमें सितारा को इन्वॉल्व ना करो। तो ये वाली एक जो एटीट्यूड है ये उसका सही है। दूसरा, मैंने नहीं सुनी कोई भी ऐसी वीडियो या कोई भी ऐसी लाइव जहाँ पर उनके बच्चों को इस तरह से बोला गया है कि अल्लाह माफ़ करे लंगड़ा या कुछ इस तरह। तो ये सारी चीज़ें बहुत इमेच्योर हैं। तो यही चीज़ है और यही बात कि जब हम रिव्यूज़ दें, जब हम रिएक्शंस दें तो इस बात का बस ख़याल कर लें। हेटर्स की तो हम ज़बानें सुन ही चुके हैं ना, वो किस तरह से बच्चों को डिसरिस्पेक्ट करते हैं, वो किस तरह से बच्चों को लेकर आ जाते हैं, हर छोटी बड़ी चीज़ में बच्चों का तमाशा लगा देते हैं। उनका बस नहीं चलता कि वो बच्चों से भी हेट पाल लें। तो मेरे ख़्याल में इस बात का ख़्याल रखना चाहिए और मैं बाबर से यही कहूँगी कि थोड़ा-सा आप भी लीनिएंट रहें और जो मामलात है उसे वार्निंग अगर दे दी ना आपने तो थोड़ा-सा वेट कर लें, हो सकता है सामने वाला उस चीज़ को करेक्ट कर ले और आपकी जो क्लिप है उसे हटा दे, ताकि जो यहाँ पर एक क्लैश है ना, या ये कह लें आपकी जो एक कशीदगी है वो ज़्यादा ना बढ़े, बल्कि चीज़ें जो है ना उनमें नरमी आए, मामलात जो हैं वो रिज़ॉल्व हो। यहाँ पर किसी ने किसी की जो जायदादें हैं वो तो हथियाई नहीं है, बस एक ओपिनियन डिफरेंस है। और एक बात मैं यहाँ पर ये भी बोलना चाहूँगी कि सितारा के मीटअप से एक चीज़ बहुत ज़्यादा ऑब्वियस और क्लियर है कि जो माएँ हैं वो सितारा के व्लॉग्स और सितारा फैमिली के जो व्लॉग्स हैं, जैसे कि ये बीबी हो गए और कौन हो गए ये फातिमा और एक्सेट्रा, जितने भी इनके क्लोज रिलेटिव्स हैं वो सब इनके व्लॉग्स देखते हैं। तो पाकिस्तान जो है ना वो बिल्कुल भी बदनाम नहीं हो रहा या पाकिस्तान की शान पर इनके व्लॉग से कोई हर्फ नहीं आ रहा। यस, जो एक इशू लेकर आई थी ना बड़ी, जिसने यहाँ पर फसाद बपा किया था, वो एक ऐसा इशू है कि जिसको के एक मंतकी अंजाम पे ज़रूर पहुँचना चाहिए और उसका एक लॉजिकल एंड ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि अगर किसी इशू ने इस मुल्क को और इस रिलीजन के रूल को रिप्रेजेंट किया है तो वो उसका लाया हुआ इशू है। दूसरी जानिब उसने ना सिर्फ मुल्क को रिप्रेजेंट किया, मिस रिप्रेजेंट किया सॉरी, बल्कि जो यहाँ के कुछ पॉपुलर होटल्स हैं उनको भी डिफेम करने की कोशिश की। यानी वहाँ पर इस तरह से मामलात और चीज़ें होती हैं, मतलब अगर वो लोग भी एक्शन ले लें तो बड़ा सीरियस एक्शन हो सकता है इनके ख़िलाफ़। इन्होंने कार्ड्स दिखाए, उस होटल को इन्होंने कोट किया। तो ये सारे मामलात हैं जिनको साइड लाइन लगा के जो सितारा के रिश्तेदार हैं ना, जो यहाँ पर एक होता है ना हर बिरादरी के अंदर थोड़ी बहुत खींचातानी चल रही होती है और सितारा जो है अपने तमाम तर रिश्तों से बेहतर तौर पे अवेयर हैं। इन सब चीज़ों को हाईलाइट करके जो मेन मुद्दा है ना, मुझे लगता है उसको आप लोगों ने बैक कर दिया है। तो इस तरफ थोड़ा सा खुदारा ध्यान दीजिए और इस तरफ आइए। और ये जो व्लॉग्स है ना, इनमें जो आपको लगता है अपना आप सबका पॉइंट ऑफ व्यू है, आपको जिस तरह भी बात करनी है अपना पॉइंट ऑफ व्यू दीजिए, लेकिन आ रिक्वेस्ट कि प्लीज़ किसी के भी बच्चों को इस तरह से ना बोलें। वाक़ियतन फिर जो पेरेंट्स हैं वो हर्ट होते हैं और हर एक यहाँ पर सितारा नहीं है। सितारा के बच्चों को लोगों ने बहुत बुरा बोला, बट शायद कि आ, वो आ, उसको आते भी नहीं थे ये मामलात और शायद कि कहीं पर उस पर प्रेशर इतना ज़्यादा था कि वो सोच ही नहीं पाती होगी कि वो व्लॉग बनाए, वो सारा जो स्ट्रेस है उसको कैरी करे या इन बेशुमार चैनल्स को जो दिन रात उस पर उसके बच्चों पर बातें करते हैं उनको स्ट्राइक्स दे, मतलब एक रॉन्ग वे में बातें करते हैं। तो ये सारे मामलात हैं। बहरकैफ अल्लाह हम सब के लिए आसानियों वाले मामलात करे, हम सबको हिदायत दे और उम, बस एक जो लिमिट्स है खुदारा उसको सेट कर लें। बाकी सबकी अपनी चॉइसेस हैं, सबका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरे किसी से कोई पर्सनल ग्रजेस नहीं है। सबका यहाँ पर एक ही मोटो है कि सबने दिल से सितारा को सपोर्ट किया है, दिल से सितारा के लिए आवाज़ उठाई है, पैनल्स लगे हैं, वीडियोस बनी है, जो भी हुआ है, आगे जो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो रहा है, इन तमाम तर मामलात को समझदारी के साथ टैकल कर लें ताकि जो इश्यूज़ हैं वो रिज़ॉल्व हों, मज़ीद मसाइल जो हैं वो ख़राबी की तरफ ना जाएं। It's just my point of view और इसे खुदारा अ, कोई क्लैश मत समझ लीजिएगा किसी के साथ। सबकी दिल से रिस्पेक्ट। खुश रहें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।